हेलो बच्चों, क्या हाल चाल आपके, कैसे हैं आप? आज बहुत ही सिंपल, बहुत ही प्यारा और बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके प्रैक्टिकल लाइफ में Ind AS 8 को हम स्टडी करेंगे और इसको हम प्रॉपर तरीके से समझेंगे। देखो Ind AS 8 जैसा मैंने लिखा हुआ है, ये अंदर क्या लिखा है अभी आप छोड़ दो। हमने Ind AS का मतलब 8 किस पे डील करता है जी? आपके जो Accounting policies हैं, चेंज इन accounting estimates और आपका errors को डील करता है ये Ind AS 8। अगर मैं इसको अपने पैरेलल इंडियन गैप से कंपेयर करूं तो हमारा AS 5 था जिसके अंदर में हम लोगों ने इसके बारे में स्टडी किया था। अगर मैं AS 5 से सचमुच में कंपेयर करने जाऊं तो मैं कहूं कि Ind AS से ज्यादा वास्ट है as compare to Ind AS 5 से। ऐसा क्यों होता है? आप जैसे जैसे हम आगे चलेंगे आपको बातें समझ में आ जाएंगी। अभी आपको पहले पूरा Ind AS हमारे साथ सुनना पड़ेगा। वहां पे AS 5 के अंदर में आपका, अ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स की बात की गई थी, यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स नहीं होता है। हम लोग, अ, स्टार्टिंग से ही इस पर हम लोग, अ, चर्चा करते चले जा रहे हैं। तो ये आज हमारा अभी हम, अ, जो AS 5 है उसको दिमाग से हटाते हुए हम Ind AS 8 पे फोकस करते हैं। तीन चीजों को मिलने डील करता है जी, Accounting policies, accounting estimates और तीसरा आपका errors. देखो मैंने कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, ये क्या लिखा है छोड़ दो आप, इसको जब बोलूंगा तब आपने नोट डाउन करना है। हमारे पढ़ने का वही तरीका होगा, सारी बातें पहले समझा दूं सिंपल लैंग्वेज में, लेमन लैंग्वेज में, और समझने के बाद फिर हम आपके साथ सोचेंगे। मैंने लिखा है आओ सोचते हैं, हम इनको स्टडी करेंगे, देखेंगे क्या अब हम लोग प्रॉपर तरीके से क्लासिफाई कर पा रहे हैं, और फिर बहुत सारी बातें इसमें हमें सीखना है। अच्छा लगेगा इस Ind AS को पढ़ने में, लेकिन पहले दिमाग को शांत करके आप मेरे साथ सुनना शुरू करेंगे। अभी जब तक ये Ind AS पूरा खत्म नहीं हो जाएगा, जब मैं केस स्टडीज आपको पढ़ाऊंगा तो उस टाइम पे अभी जब तक मेरा क्लास चलेगा तब तक इफ और ना आए। जब मेरा Ind AS का पूरा डिस्कशन हो जाएगा फिर दुनिया का कोई भी इफ और दिमाग में लेकर आइए, सब अपने आप क्लियर हो जाएंगे। ध्यान से सुनना मेरी बात, ये आपका Ind AS 8 क्या बोलता है। पहले ये तीन चीजों को यहां लेके चलता है जी। एक हमारे पास क्या है, Accounting policies, एक है accounting estimates और एक है हमारा prior period errors. Actually errors का मतलब यहाँ पे prior period errors है, इनका मतलब मैं अभी आपको समझाऊंगा। देखो पहले आपको क्या करना है कि इन तीनों में एक डिफरेंस को समझना है। मैं अभी Ind AS के अंदर आने के पहले मैं आपको इसका डिफरेंस बताना चाहता हूं कि अगर एग्जाम में कोई केस स्टडीज आ जाए कि बताओ जी ये आपका, अ, Accounting policies में कवर्ड होगा या फिर आपका accounting estimates में कवर होगा या prior period item, अ, errors में कवर होगा, तो आपको पहले उसमें क्लासिफाई आराम से करना आ जाए। क्योंकि पता है क्या बच्चे, अभी Ind AS 8 को हम आगे पढ़ेंगे कि इनका ट्रीटमेंट और इनके चेंज का जो ट्रीटमेंट होगा वो Ind AS कैसे बोलता है। ये आपका अगर Estimates में चेंज हुआ तो उसका ट्रीटमेंट क्या होगा जी, errors का अगर मान लो कि हम उसको रेक्टिफाई करें तो हमें कैसे करना होगा, उसके सारे बारे में ये इंडेक्स आपका डील करता है। ये इंडेक्स ये भी बताता है कि अगर कभी मान लो रास्ते में चलते चलते आपके पास कोई ऐसा आइटम किसी ने पूछ दिया जिसको आप क्लासीफाई नहीं कर पा रहे हो कि वो आपका Accounting policies है कि accounting estimate से, क्योंकि जनरली देख, देखने में लगता है कि दोनों मिलते जुलते से लगते हैं आपका, तो वहां पे क्या किया जाएगा वो भी Ind AS 8 आपको डिस्कस करता है। ऐसे डिस्कशन आपका एस फाइव में नहीं था। एस फाइव तो सिर्फ था जी कि भैया Accounting policies आपके हैं, उनको एक जगह डिस्क्लोज करो, आपको जो फॉलो करना करो, आप उसको डिस्क्लोज कर देना। बट यहाँ पे और इनडेप्थ गया है कि Accounting policy का हम सिलेक्शन कैसे करेंगे, सिलेक्शन करते समय हम क्या-क्या ध्यान में रखेंगे, अगर कल को डिस्प्यूट्स हो जाता है कि Accounting policy accounting estimate, तो हम किसको ध्यान में लेते हुए डिस्क्लोजर करेंगे, ट्रीटमेंट करेंगे, उन सब के बारे में यहाँ पे डिस्कशन है। अभी ज्यादा बोलूंगा आपको समझ में नहीं आएगा, तो मैं आपके ही लैंग्वेज में आता हूं, पहले समझाऊं इस तीनों का मतलब क्या होता है। Accounting policies, देखो इलेवेंथ क्लास ऑनवर्ड जब आपने अकाउंट्स पढ़ना शुरू किया तो आपको Accounting policies सिखाए गए। Accounting policies क्या होते हैं? ये वो प्रिंसिपल्स हैं मेरे बच्चे, ये वो कन्वेंशंस हैं, ये वो रूल्स हैं जिसपे हमारा अकाउंटिंग टिका होता है। जैसे कि अब देखो ना, हमने इतने सारे इंडेक्स पढ़ लिए हैं, अभी और भी आगे बहुत सारे पढ़ेंगे। कुछ बातें मैं जो पढ़ा चुका हूं उनसे भी डिस्कस करूंगा, कुछ आगे का भी बात समझाते हुए हल्के हल्के शब्दों में। जरा सुनो Accounting policies क्या है। मैं आपको लेमन लैंग्वेज में आपको बताता हूं कि आखिर Accounting policy, accounting estimate और हमारा प्रायर errors होते क्या है। देखो, अगर मैं बात करता हूं Accounting policies का, Accounting policies का मतलब बच्चे, अगर मैं एक सिंपल लैंग्वेज में बात करूं ना, तो ये वो प्रिंसिपल्स हैं, ये वो आपके कन्वेंशंस हैं, ये रूल्स हैं जिनको अभी तक आप फॉलो करते करते अकाउंटिंग करते हो या और आगे भी करोगे। जैसे कि मैं आपको बताऊं, हम लोग को इन्वेंट्री वैल्यू करना है, तो इन्वेंट्री कैसे वैल्यू करूं, ये आपका एक पॉलिसी होगा। अब देखो ना, हमने इंडेक्स 2 पढ़ा हुआ है, उसमें बताया गया कि देखो जी इन्वेंट्री वैल्यू करने के लिए जो कॉस्ट फॉर्मूला होता है वो आपके तीन थे। एक आपका था स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन मेथड, एक था हमारा फीफो मेथड, एक था हमारा क्या जी आपका, अ, वेटेड एवरेज मेथड। तो मैं कौन से पॉलिसी को, कौन से फॉर्मूला को सिलेक्ट करूं, ये मेरी अपनी पॉलिसी होगी। आपने मुझे चॉइस दे दिया जी, मैं उसको अप्लाई करूंगा। अगर इंडेक्स के अंदर में चॉइस दिया गया है पॉलिसी को अप्लाई करने का, तो मेरा चॉइस होगा, मैं सोचूंगा कि मुझे, मैं मतलब मैनेजमेंट की बात कर रहा हूं कि मुझे कौन सा अप्लाई करना है। अगर आपने मुझे चॉइस नहीं दिया है, आपने कह दिया नहीं जी आपका इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, पढ़ेंगे हम लोग अभी आगे इसके बारे में, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को आपको कॉस्ट पे वैल्यू करना है, आपने चॉइस नहीं दिया, हमने मान लिया कि ठीक है जी इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी जो होगा हम उसको कॉस्ट पे दिखाएंगे, ये एक पॉलिसी है।
Ind AS ने जो हमें दिया हुआ है, हमें यहाँ पे Ind AS 16 कहता है कि भैया प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है। अब ध्यान से मेरी बात सुनते चलना, अभी ई फोर नहीं, जितना बोलूंगा उतने दिमाग में आना चाहिए। ये आपका प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है, अगर उसको बैलेंस शीट में दिखाना है, आपके पास दो तरीका है, या तो कॉस्ट पे दिखा दो, कॉस्ट मॉडल पे भी जी, या फिर रिवैल्यूएशन मॉडल पे। हम पढ़ेंगे या पढ़ चुके हैं आगे में आपका इसके बारे में। तो ये सारे पॉलिसीज है, ये पॉलिसीज हमें कौन देता है? Ind AS देता है। अब कई सारे आपके Ind AS ने जो पॉलिसीज हमें दिया कि हम आपका अकाउंटिंग कैसे करेंगे, हम ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, उन्होंने क्या किया, उसमें चॉइसेस दे दिए, हमें चॉइसेस दे दिए। अब चॉइसेस की जैसे कि मैंने बताया जी आपको इन्वेंट्री वैल्यू करने के कॉस्ट फॉर्मूला तीन है आपके पास, मैं फीफो से करूं, मैं वेटेड से करूं, किससे करूं, मेरी चॉइस है। आपने कह दिया कि आपको पीपीई को वैल्यू करना है, आपके पास दो तरीका, कॉस्ट मॉडल या फिर रिवैल्यूएशन मॉडल, मैं किसको फॉलो करूं, मेरी चॉइस है। Statement of cash flow Ind AS 7, हमने स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में जो आपका कैश फ्लो बनाने का हमारे पास तरीका था, दो था, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, मैं किसको बनाऊं ये मेरा चॉइस है, है ना बच्चे। उसी तरीके से रेवेन्यू रिकॉग्निशन, कि आपको रेवेन्यू किस पॉइंट पे आपको रिकॉग्नाइज करना है। कुछ जगह पे मेरे बच्चे उन्होंने साफ साफ कह दिया डिविडेंड, तो जब आपको रिसीव हुआ तो मान लो आप, इंटरेस्ट जब एक्रू हुआ तो मान लो, समझ गया मैं बात, मैंने वही किया। लेकिन वहां पे कुछ जगह उन्होंने चॉइस मुझे दे दिया, जैसे कि अगर मान लो कि आप यहाँ पे सर्विस आपका सेक्टर की बात करता हूँ, सर्विस सेक्टर में उन्होंने कहा कि रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करना दो तरीका है जी, कंप्लीशन मेथड या फिर आपका पार्शियल, मतलब कि परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड आपका। तो कौन से मेथड को फॉलो करूंगा मेरी चॉइस है। आप समझे मेरी बात ना। यहाँ पे अगर मान लो उन्होंने कहा कि कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग है, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में दो तरीका है जी आपको प्रॉफिट निकालने का, कि जब कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाएगा तब निकालो, या फिर आपका परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन आपका। तो आपने दो दिया, मेरी चॉइस है, मैं किसको अप्लाई करूं किसको ना करूं। जहां पे मुझे Ind AS ने बिल्कुल स्ट्रिक्टली बोला कि आपको ये फॉलो करना है, या फिर जहां पे आपका चॉइस दिया कि आपको ये काम करना है, वो मेरे Accounting policies होंगे, वो पॉलिसीज है मेरे बच्चे। तो जब हम बात करते हैं ना Accounting policies का, they are the specific principles, basis, convention, rules and practices applied by an entity in preparing and presenting the financial statement. आप समझ मेरी बात ना सर। जब सारे Ind AS के ऊपर में अलग अलग आपका पॉलिसीज कैसे अप्लाई करना उनके बारे में बताया गया, तो फिर Ind AS 8 की क्यों रिक्वायरमेंट आई? आई मेरे बच्चे रिक्वायरमेंट। अरे जहां पे एक स्पेसिफिक Ind AS ने, लाइक जैसे Ind AS 2 ने आपको चॉइस दे दिया कि भैया आपको कॉस्ट फॉर्मूला ये यूज करना चाहिए, यूज करना है। मैं पहले ये यूज करता था, अब मैं उसको चेंज करना चाहता हूं, मैं चेंज करना चाहता हूं, तो चेंज मैं कैसे करूं ये कौन बताएगा? ये हमें Ind AS 8 बताता है। यहाँ पे हमें डायरेक्शन दिया गया है कि Accounting policies अगर मान लो कुछ चेंज करते हो जी, पहले कुछ और था अब कुछ और करना चाहते हो, आपका बिटवीन गिवन चॉइसेस, तो फिर आपको इस तरीके से चेंज करना पड़ेगा, इस तरीके से चेंज अप्लाई करना पड़ेगा। वो क्या हम आगे अभी चर्चा करेंगे। अभी फिलहाल हमारा स्टडी चल रहा है कि Accounting policies में ये Ind AS 8 को डालने का रीजन क्या था, क्योंकि जब आपके पॉलिसीज चेंज होते हैं, आप एक से दूसरे पे स्विच करते हो या दूसरे से पहले पे आते हो या आ भी सकता हूं कि नहीं आ सकता हूं, वो Ind AS आपको डिटेल में डिस्कशन करेगा। थोड़ा सा सब्र कीजिए। मैं आता हूं अगला accounting estimates. फिर सर Accounting estimates क्या है मेरे प्यारे बच्चों? Accounting estimates का मतलब होता है, अगर लेमन लैंग्वेज की बात करूं ना तो मैं बात करूंगा कि जहां पे मैनेजमेंट को बिल्कुल अपना पूरा जो नॉलेज है, जो एक्सपीरियंस है, उसके बेसिस पे फ्यूचर को एक्सपेक्ट करना, फ्यूचर के बारे में एस्टिमेट करना, फ्यूचर के बारे में अमाउंट का अनुमान लगाना, प्रेडिक्शन करना, प्रेडिक्शन ठीक नहीं रहेगा, एस्टिमेट करना, उसको हम कहते हैं Accounting एस्टिमेट। मतलब जहां जहां मैनेजमेंट एग्जैक्ट नहीं बता सकता लेकिन उसकी अकाउंटिंग की रिक्वायरमेंट है, उसको हमें अकाउंटिंग में डालना होता है ड्यूरिंग करंट ईयर, वो आपका Accounting estimates में आएगा। जैसे कि मैं आपको बताऊं, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स आपको बनाना है, कितना आगे डूब सकता है हम लोग अनुमान लगाएंगे, और ये अनुमान मैनेजमेंट जो पास्ट एक्सपीरियंस है ना, पास्ट नॉलेज है, उनके बेसिस पे लगाती है। ये एस्टिमेट है। डेप्रिसिएशन को हमें चार्ज करना है, तो डेप्रिसिएशन को चार्ज करने के लिए यहाँ पे उसका एक्सपेक्टेड लाइफ कितना है, उसका स्क्रैप वैल्यू कितना होगा जी, हम इसी को तो बेस लेते हुए हम डेप्रिसिएशन निकालते हैं। तो फिर बच्चे ये एक्सपेक्टेड जो लाइफ है या फिर आपका उसका एक्सपेक्टेड जो रेसिडुअल वैल्यू होगा वो आपका एक एस्टिमेट होता है, एस्टिमेट होता है। इसलिए ये जो एस्टिमेट लगाना ये भी Accounting एस्टिमेट में कवर होगा। यही नहीं, हमने कोई प्रोडक्ट पे वारंटी दिया हुआ है कि भैया आप प्रोडक्ट हमने बेच दिया, दो साल तक की वारंटी, खराब होगा तो हम आपको क्या करेंगे जी, पैसे आ, हम आपको फ्री में रिपेयर कर देंगे। तो ये जो आपका दो साल तीन साल में जो प्रोडक्ट इस साल बिके हैं उन पे कितना आपका वारंटी पे खर्च और हो सकता है कंपनी को, इसका भी एस्टिमेट ही लगाया जा सकता है, एग्जैक्ट कोई नहीं बता सकता। प्रोविजन फॉर कोई स्पेसिफिक रिपेयर है, कोई हमें आपका रिपेयरिंग कराना फ्यूचर में अपने मशीन का कितना खर्च हो सकता है, हम इस पे एस्टिमेट लगाते हैं। तो these are called estimate, ये हमारे Estimates होते हैं। अगर मैं आपको बताऊं कि these are estimates made by management, ये कौन बनाता है? ये management related to assets, liability, expense, income of the entity. कहता है कि they are based on specialised knowledge and आपका एक्सपीरियंस। कहता है कि आपका जो नॉलेज है, जो एक्सपीरियंस है, इसके बेसिस पे आप Accounting एस्टिमेट बनाते हैं। बात समझ आ रही है? यहाँ पे हमें फर्क समझना होगा। एक हमेशा एग्जाम में एक केस आता है जी कि भैया कंपनी मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन को चेंज करना चाहती है। ध्यान सुनना मेरी बात को, मैं कैसे बोल रहा हूँ, मेरे वर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट हो गए आपको समझने के लिए। Company wants to change the method of depreciation from SLM to WDV.
Whether it's a change in accounting policy और चेंज इन accounting estimate. तो यहाँ पे एक कॉन्ट्रडिक्शन हो सकता है कि यार मेथड चेंज हो रहा है, तो यहाँ तो हमारे जो आपका, अ, Ind AS 16 आपका है उसमें तो हमारे पास मेथड दिया हुआ है कि भैया आप इस मेथड से करो चाहे इस मेथड से करो, फिर तो Accounting policies होना चाहिए। लेकिन मेरे बच्चे हमें बिल्कुल गहराई में जाना पड़ेगा इसको समझने के लिए। मैं वहां पे आपको समझाऊंगा, बट यहाँ पे एक बार समझा दूं क्योंकि हम अभी Ind AS 8 को पढ़ रहे हैं। जरा सोचो ये मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन जो डिसाइड होता है इसका रूट कहां से क्रिएट होता है? रूट क्रिएट होता है मेरे बच्चे कि हमारे पास उसकी एक्सपेक्टेड लाइफ कितनी है, उसका स्क्रैप वैल्यू कितना होता है, इसके बेसिस पे हम मेथड और रेट को डिसाइड करते हैं आपका। तो मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन का चेंज होना ये चॉइस नहीं है, ये आपका जो एस्टिमेटेड अमाउंट था ना, जो एस्टिमेट था शायद उसमें चेंज आ रहा होगा, इसलिए आप अपने मेथड को चेंज कर रहे हो, इसलिए मेरे बच्चे वो accounting estimates में कवर होगा। देखो ना मैंने आपको बताया हुआ है provision for doubtful debts, estimated life या स्क्रैप वैल्यू का चेंज होना, नो डाउट की change in method of depreciation इस पे डिपेंड होता है, इसलिए मैंने उसको भी लिख दिया। कोई रिपेयर का प्रोविजन बनाना, वारंटी का प्रोविजन बनाना, ये सभी चेंज इन accounting estimates में कवर होते हैं। बात समझ में आ रही है? यहाँ पे अगर हम Accounting policies के आपके एग्जाम्पल्स को देखें तो बेसिस ऑफ अकाउंटिंग हमारा क्या हो, कैश हो, एक्रूअल हो, हाइब्रिड हो। आपको पता है अकाउंटिंग करने के हमारे पास कैश बेसिस है, हमारे पास एक्रूअल बेसिस है, हाइब्रिड यानी कि दोनों को मिला के। तो हो सकता है कि मैं अभी तक कैश बेसिस को फॉलो कर रहा था बीइंग प्रोफेशनल, अब मैं एक्रूअल पे आना चाहता हूं या मैं हाइब्रिड को, अ, ऑप्ट करना चाहता हूं। तो ये जो चॉइसेस मुझे दिया है ना बच्चे, ये चेंजेस जो आएंगे आपका, वो चेंजेस Accounting policies के अंदर में हम डिस्कस करेंगे। Ind AS 8 ये आपको बताता है कि अगर पॉलिसीज एस्टिमेट में कोई चेंज हो रहा है तो आप उसको कैसे अकाउंटिंग करेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ता हूं, यहाँ पे मैंने कहा कॉस्ट फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया जी। कब रेवेन्यू शुड बी रिकॉग्नाइज, मैंने बोला कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग केस में हम देखते हैं। सर्विस एग्जांपल मैंने दिया है ताकि आपको इसे समझ में आए क्या है। सर्विस रेंडर के बारे में हम देखते हैं। Methods of preparing statement of cash flow में डायरेक्ट इनडायरेक्ट दो है, दो चॉइस हमारे पास, कौन सा करें, ये करूं कि ये करूं। अगर ये करता हूं बाद में इसमें जाना चाहता हूं तो मेरे पास क्या उपाय होगा, कैसे करना होगा, वो हमें Ind AS 8 बताएगा। Valuation of PP, property plant equipment को जब हम वैल्यू करेंगे, आप देखना जब हम पढ़ेंगे यहाँ पे Ind AS 16, वहां पे आपको बताया गया दो तरीका है, कॉस्ट मॉडल यानी कि कॉस्ट पे दिखाओ या रिवैल्यूएशन आपका। तो मैं इसको दिखा रहा था, अब इस पे आना चाहता हूं या इस पे था इस पे आना चाहता हूं, वो क्या है, वो कैसे चेंज होगा, हम उसके बारे में देखेंगे। कैटेगराइजेशन ऑफ पीपी आपको पढ़ाऊंगा मैं Ind AS 16 में। अब आपको Ind AS 16 कहता है भैया आपके जितने पीपी है ना, आप उनको क्या करो, डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड कर दो।
और आपके पास जैसे मान लो कि हमने एक फर्नीचर का कैटेगरी बना दिया, एक लैंड बिल्डिंग का बना दिया, एक आपका तीसरा बना दिया, चौथा बना दिया, और कैटेगरी बेसिस पे आप क्या करो, डेप्रिसिएशन चार्ज करो, चाहे आप रिवोल्यूशन करो, वो आगे चर्चा का विषय है। लेकिन पॉइंट यहाँ पे कैटेगराइजेशन ऑफ पीपीज भी है ना, ये हमारा पॉलिसी होगा। हम कैसे कैटेगराइज करेंगे, कितने पार्ट में डिवाइड करेंगे, it depends upon the entity. याद रहेगी ये बात आपका? ये सर। तो ये हमने Accounting policies, ये हमने accounting estimates के बारे में बताया ना। prior period errors, ध्यान देना, जनरली हम बात करते हैं ना प्रायर पीरियड का, तो प्रायर पीरियड का मतलब बच्चा समझता है कि करंट ईयर को छोड़ के, मतलब करंट ईयर है उसके पहले को हम प्रायर पीरियड बोलेंगे ना मेरे बच्चे। Ind AS 8 कहता है कि ना ना ना, ऐसा नहीं है, मैं ये नहीं कहना चाहता, मैं तो कहना चाहता हूं कि जिस दिन आप अकाउंटिंग कर रहे हो, जैसे मान लो आज सपोज कि सेवनटीन्थ अक्टूबर है, फॉर एग्जाम्पल आज मान लो सेवनटीन्थ अक्टूबर है या ट्वेंटी आपका जुलाई है, मान लो सेवनटीन्थ अक्टूबर आज है, तो सेवनटीन्थ अक्टूबर अगर आज है तो आप इसके पहले, अ, सिक्सटीन को, फिफ्टीन को, थर्टीन को, आपका पीछे के महीने में पिछले कई वर्षों में आपने कुछ गलतियां की हैं, errors किया है, तो उन errors को कैसे ट्रीट किया जाएगा वो आपको Ind AS 8 बताता है। हाँ, हमने errors से कुछ नाम आपको दिए हैं, जरा जब मैं errors पढ़ूंगा तो देखना कि आपका दिमाग किस तरीके से काम करेगा। errors क्या होते हैं? आर ओमिशन, भूल जाना, from and misstatement in the financial statement. Misstate करना, गलत चीज दिखाना, ऐसी गलती जिससे कि जो इकोनॉमिक डिसीजन लेने वाले लोग हैं, जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखकर अपने डिसीजन लेते हैं, उनका डिसीजन अफेक्टेड हो जाए, इनको हम कहते हैं errors. यहाँ पे बात समझ आ रही है? तो ये वो आपका ओमिशन है, मतलब कुछ को कोई चीज ना दिखाना, ओमिशन मतलब क्या, भूल जाना, ना दिखाना, या फिर मिस स्टेटमेंट का मतलब क्या, जो चीज दिखाया उसको गलत तरीके से दिखाया। समझो मेरी बात यहाँ पे, ये दोनों ही आपके errors के अंदर में कवर किए जाएंगे। अब यहाँ पे Ind AS 8 के लिए errors को कुछ पार्ट में डिवाइड किया गया है, जैसे मैथमेटिकल errors. मैथमेटिकल ऑब्वियस बात है, रॉन्ग टोटलिंग हो गया। सर ये errors जो होंगे वो इंटेंशनल होंगे कि अनइंटेंशनल होंगे, दोनों हो सकते हैं। या तो आपने इंटेंशन से जानबूझकर आपने क्या कुछ गलती किया ताकि मिस स्टेटमेंट हो, लोगों को एक्चुअल चीज पता ना चले, या फिर ओवर ड्रेसिंग हो, over window dressing, window dressing मतलब जो आपका करंट सिचुएशन है उससे बढ़ के अपने आप को दिखाना। अगर ऐसी चीजें हुई हैं तो फिर मेरे बच्चे वो errors में कवर होगा। errors इंटेंशनल भी हो सकता है, अनइंटेंशनल भी हो सकता है, ठीक है ना। तो हमने कहा कि आपका मैथमेटिकल errors या तो रॉन्ग कैलकुलेशन हो जाए, रॉन्ग पोस्टिंग हो जाए, रॉन्ग टोटलिंग हो जाए, कुछ भी आपने गलत किया होगा मैथमेटिकली तो आपका इसमें कवर हो गया। मिस्टेक्स इन अप्लाइंग पॉलिसीज, जो पॉलिसीज आपको यहाँ पे बताया गया था डिफरेंट आपका जो इंडेक्स है उसके थ्रू जो आपको Accounting policies डिफरेंट इंडेक्स जो आपको बताते हैं, आपने क्या क्या मिस्टेक किया है उनको अप्लाई करने में। सर थोड़ा एग्जाम्पल बताओगे? मैं आपको बताता हूं जो हम लोगों ने अभी पढ़ लिया उसके बेसिस पे।
हमने पढ़ा था आपका Ind AS 7, और Ind AS 7 में कैश फ्लो स्टेटमेंट के अंदर में आपको सिखाया गया था कि देखो जी कौन-कौन से आइटम का ऑफसेटिंग अलाउड है, अगर आपको याद होगा, किस किस को हम नेट करके दिखा सकते हैं, किन किन को हम नेट करके नहीं दिखा सकते, पढ़ा था ना मेरे बच्चे। इसी तरीके से डिफरेंट इंडेक्स के अंदर में जहां जहां ये डिस्प्यूट्स आ सकता है वहां वहां उन्होंने बताया है कि भैया इसको इससे सेटअप करके नहीं दिखा सकते। कोई फाइनेंशियल एसेट्स है, कोई फाइनेंशियल लायबिलिटी है, हम सेटअप नहीं कर सकते, हमें उनको अलग-अलग दिखाना है। ऐसा कई सारे इंडेक्स में हमने पढ़ा है और आगे आएगा भी। आपने क्या किया, उसको मिसस्टेट किया, गलत किया। आपको जहां पे ऑफसेटिंग अलाउड नहीं था आपने ऑफसेटिंग कर दिया जी। आपने एक हमारा फाइनेंशियल एसेट है, एक फाइनेंशियल लायबिलिटी है, आपने उसको नेट कर दिया। एक हमें किसी एंटिटी से पैसा लेना था और किसी और एंटिटी से पैसा देना था, समझना, दो अलग अलग एंटिटी है, इनसे पैसा लेना था, इनको देना था, हमने नेट करके बता दिया, ये अलाउड नहीं है। अगर आपने इसको किया है तो आपने मिस स्टेट किया है, मिस स्टेट तो कहते हैं आपका mistakes in, sorry, mistakes in applying policy. जो पॉलिसी आपको इंडेक्स के अंदर बताया गया है, अगर उस पॉलिसी को आपने ठीक से अप्लाई नहीं किया तो ये भी आपका एरर होगा। समझ लो Accounting policies क्या था, Estimates क्या था। अब हम errors की बात कर रहे हैं कि कोई Accounting पॉलिसी किसी इंडेक्स ने आपको बोला ऐसे करो, आपने उसको और तरीके से कर दिया, एरर है। सिंपल लैंग्वेज की बात में बात करो तो एरर गलती है जी यहाँ पे। फिर कहते हैं, जैसे मैंने एग्जांपल में बताया कि offsetting of items even though not allowed by respective Ind AS. फिर कहते हैं आपका miss interpretation of fact, fact को मिस इंटरप्रेट किया। अब मैं एक बहुत अच्छी सी बात बताना चाहता हूं, अभी वो आगे आएगा, अभी आप पढ़ेंगे मेरे साथ, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको समझा दूं। एक होता है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना। ये जो था ना तीसरा वाला कि मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ फैक्ट, इसका क्या मतलब है एक्चुअली पता मैं ये सब बातें क्यों बता रहा हूं, इन्हीं पे इस इंडेक्स में केस स्टडीज बनते हैं, तो आपको पहले से पता रहेगा। सुनिए, मैं बताना चाहता हूं मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ फैक्ट का मतलब। <clears throat> देखो, एक है आपका यहां पे इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी और एक है हमारे पास पीपी, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट। मैंने एक बिल्डिंग को परचेज किया, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, मैंने एक बिल्डिंग को परचेज किया और प्राइमरी मोटिव जो था ना उस बिल्डिंग से रेंट कमाना। समझ मेरी बात, मैंने बिल्डिंग को परचेज किया क्योंकि मुझे उससे रेंट कमाना है, मेरा बिजनेस ही रेंटल इनकम का है कि मैं रेंट से आपका इनकम कमाता हूँ, बिल्डिंग परचेज करता हूँ, बिल्डिंग को, अ, डेवलप करता हूँ और रेंट से इनकम कमाता हूँ। ये जो आपका प्रॉपर्टी है, ये जो बिल्डिंग है, वो मेरा पीपीई है मेरे बच्चे। जब हम Ind AS 16 में हम देखेंगे इसके डेफिनेशन को तो पीपीई के अंदर में कवर्ड आपका होता है, ठीक है, ये सर। फिर there is investment property. मान लो मैंने, यानी कि संतोष सर ने या फिर मेरी कंपनी ने एक प्रॉपर्टी परचेज किया, not with the motive to आपका give it on the rent. Motive क्या था जी, पैसा सरप्लस पड़ा हुआ था, मैंने क्या किया, एक लैंड बिल्डिंग परचेज कर लिया।
हो सकता है कि परचेज करने के बाद मैंने उसको रेंट पे let out कर दिया, बट मोटिव जो था ना वो नॉट टू अर्न आपका rent as the main business. वहां मोटिव क्या था जी, पैसा सरप्लस है, हमने क्या किया, इन्वेस्ट कर दिया। तो अगर हमने प्राइमरी मोटिव रेंट पे बिल्डिंग को देने के लिए किया है तो वो मेरा पीपी के अंदर कवर होगा। लेकिन अगर मेरा प्राइमरी मोटिव जो है कि भैया मैं यहाँ पे क्या करूंगा जी, सरप्लस पैसा मैं इन्वेस्ट कर देता हूं प्रॉपर्टी में, ऐसी प्रॉपर्टी को इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के रूप में कन्वर्ट किया जाएगा। अब हुआ क्या, मेरे अकाउंटेंट ने देखा कि यार सर ने क्या किया, इस प्रॉपर्टी को भी तो रेंट पे दे दिया है, तो प्रॉपर्टी रेंट पे दिया, Ind AS 16 कहता है कि रेंटल के लिए है, तो फिर आप पीपी में मान लो। मेरे अकाउंटेंट ने मिस इंटरप्रेट किया फैक्ट को, उसने मेरा मोटिव जहां पे आपका इंडेक्स टिका हुआ है उसको ध्यान ही नहीं दिया और उसने क्या किया जी, इधर की बातें वहां इंटरप्रेट कर दी। तो अगर ऐसा कुछ गलत किया वो भी एरर है, इसको बोलते हैं miss interpretation of fact. Fact को आपने मिस इंटरप्रेट किया। पढ़ेंगे अभी आपका, हम आएंगे कि कौन से एडजस्टिंग इवेंट होते हैं, नॉन एडजस्टिंग इवेंट होते हैं, एडजस्टिंग इवेंट को हमें एडजस्ट करना है नहीं करना। ये अभी अगर मान लो कुछ ऐसा चीज जो कि एडजस्टिंग इवेंट था बट आपने उसको नॉन एडजस्टिंग इवेंट मान लिया एज पर योर माइंड, जो आपका माइंड था उस टाइम पे, ऐसी चीजों को हम कहते हैं कि मिस इंटरप्रेट किया। बात समझ आ रही है? तो ये आपका मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ फैक्ट मैंने लिखा है थोड़ा सा यहाँ पे, wrong treatment of adjusting event and non adjusting event as per the Ind AS 10। Ind AS 10 जब पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे क्या आपका है। ऐसे हमने इसके बारे में अपना पढ़ा भी है उसमें आपका एस के अंदर में, तो हम वहां से बाद में रिलेट कर लेंगे, ठीक है ना। या investment property wrongly treated as PPE, ये सब आपका मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ फैक्ट के अंदर कवर होगा। ओमिशन, भूल जाना, ओमिट हो जाना, पार्शियल ओमिशन हो या कंप्लीट ओमिशन हो, एंट्री का एक पार्ट हुआ दूसरा पार्ट नहीं हुआ, या एंट्री हमने कंप्लीट नहीं किया। ओमिशन आप उनको तब कहना जब ये अनइंटेंशनल होगा, जब इंटेंशन नहीं है, मतलब कि जानबूझ के नहीं, हमने जानबूझ के पाप नहीं किया, हो गया पाप, घर से आया था, अपने वाइफ से झगड़ा हुआ था, बच्चों से झगड़ा हुआ था, सबने मिलके मुझे पीटा था, दुख था, गलती से क्या हुआ जी मैंने इस एंट्री को छोड़ दिया क्योंकि एंट्री करते समय ध्यान कहीं और चला गया। होता है ऐसा कभी कभी, आपका भी समय आएगा जब आप उस टाइम पे आप आओगे, आपको लगता है कि यार मैं ऑफिस जाऊं, आप और पता चलता है कि घर में आपके झगड़े हुए और घर ऑफिस में मन नहीं लगेगा, आप कोई एंट्री गलत कर दोगे, पॉसिबिलिटीज है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये ओमिशन होता है अनइंटेंशनल। कुछ बदमाश अकाउंटेंट ऐसे होते हैं जो इंटेंशनल मिस्टेक करते हैं, ओमिशन करते हैं एक्चुअली, जैसे कि हमने जानबूझ के एक एंट्री को छोड़ दिया, या जानबूझ के वो एंट्री जो 5000 का 50,000 से कर दिया ताकि फिगर हमारा अच्छा दिखना शुरू हो जाए, इसको कहते हैं फ्रॉड। ये फ्रॉड कहा जाता है। मेरा अगला पॉइंट है कि फ्रॉड का मतलब यही इंटेंशनल मिस्टेक या फिर ओमिशन करते हो आप इंटेंशनल। ये आपका ओमिशन क्या था, ड्यू टू ओवरसाइट, मतलब छूट गया, ओवरसाइट हो गया, वो आपके नजर में आया ही नहीं, या फिर आया भी तो मतलब आप समझो दिमाग कहीं और था, गलती हो गई। लेकिन जब ये इंटेंशनली हो जाता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, फ्रॉड। ये सारे errors में कवर्ड होंगे।
आप मेरी बातें समझ रहे हो ना मैं क्या बता रहा हूँ सर? ये सर, सर आगे कुछ और थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे आ, आ, कुछ ऐसे लिख कर और फिर ना आपको मैं उधर लेके आना चाहता हूँ। आओ सोचते हैं, लेकिन इसके पहले रुक जाओ, मैं अभी लिखने के पहले मैं यहीं पे थोड़ा सा आ जाऊँ। मुझे अच्छा लग रहा है ये पार्ट को देखना, मुझे पता नहीं क्यों प्यार सा हो गया इस पूरे पार्ट से। ये तो मुझे गंदा सा पार्ट दिख रहा है, अभी कुछ नहीं, छोड़ दो, मैं यहीं पे आता हूँ। हमने क्या क्या बोला, ये Ind AS 8 क्यों आया? इसलिए आया क्योंकि कभी-कभी Accounting policies हम चेंज करते हैं, कभी-कभी हम लोग accounting estimates को चेंज करते हैं, कभी-कभी errors हो जाता है, हम उन errors को रेक्टिफाई करते हैं, सुधारते हैं। तो इनको सुधारने के लिए हमारा तरीका क्या होगा, हमारा जो आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंपैक्ट होगा उसको हम कैसे दिखाएंगे, हमारा डिस्क्लोजर्स क्या क्या होगा जी, हम किस तरीके से काम करेंगे, उन्हीं के बारे में Ind AS 8 डील करता है। आई बात समझ मैंने क्या बताया? यस सर, आगे बताओ और कुछ। हाँ, मैं एक चीज आपको बताना चाहता था, इतना सुनने के बाद हमें आओ सोचते हैं हमें जाना पड़ेगा। पता है क्या, मैं सच्चाई बताऊं आपको, मैं दिखाऊंगा पूरे, आपके पास तो मेरी बुक में ये सारे कुछ पड़े हुए हैं। इसमें जो केस स्टडीज आते हैं ना, जहां पे आपको एनालिसिस करना होता है, इंटरप्रेट करना होता है, वहां पे सिर्फ और सिर्फ एक ही बात की परेशानी, हमें यही नहीं समझ में आता है वो अकाउंटिंग एस्टिमेट है, अकाउंटिंग पॉलिसी है या फिर errors है। उसको समझ जाओ और इस चैप्टर के क्वेश्चन को लेकर चले जाओ। मतलब मैं आपको बताऊं कि अगर आप पूरे सिलेबस में कुछ भी ना पढ़ो, सिर्फ Ind AS 8 पढ़ के आ जाओ और ऐसे पढ़ लो जिस तरीके से मैंने पढ़ाया हुआ है, तो एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा ना, कोई भी क्वेश्चन छोड़ दो सारे क्वेश्चन को, आप बस Ind AS 8 का सोल्यूशन करके आ जाओ, 100 में 100 मार्क्स मिलेंगे। सर आप मजाक करो, मैं कभी मजाक नहीं करता, आप जानते हैं। ये मैं अपने जितनी मैंने पढ़ाई की उस पढ़ाई में हमेशा एग्जाम में जब आता था तो मैं Ind AS 8 का क्वेश्चन करता था, बाकी सब छोड़ के आ जाता था, लिख देता था कि यार Ind AS 8 पे कमांड है मेरा, मतलब सारा कमांड है बस। <clears throat> आओ जरा अब अब ध्यान से मेरी बात सुनना, मैंने क्या बताया। मैंने तीन वर्ड्स का मीनिंग आपको बता दिया, अकाउंटिंग पॉलिसी, एस्टिमेट और ना। आओ सोचते हैं जरा, मुझे बताना कि कुछ मैं यहां पे नाम लिखा हूं, आपके मुताबिक वो क्या है, पॉलिसीज है, एस्टिमेट है या फिर errors आपका, ठीक है ना। जैसे कि कहता है कि estimated life of machine has increase by 3 years. Machine की जो लाइफ थी आपकी 3 ईयर्स से बढ़ गई, 4 ईयर्स से बढ़ गई, 2 ईयर्स से कम हो गई, स्क्रैप कम हो गया। ये क्या है? क्या ये कोई पॉलिसी है? क्या कहीं पॉलिसी आपने सुना है कि कहीं पॉलिसी में हमने एस्टिमेट का नाम लिखा था यहाँ पे? नहीं सर, ये अकाउंटिंग पॉलिसी नहीं है। ये क्या है? Estimates है। क्या मैं कह सकता हूं कि ये कोई एरर है, कोई गलती है? नहीं सर, गलती का मतलब होता है जो मतलब आप उस समय उस चीज को आप समझ रहे हो। errors का मतलब क्या होगा कि errors वो जो मतलब एग्जैक्ट जो चीज था मतलब, आ, जो चीज होना चाहिए था एग्जैक्टली आप वो काम नहीं किए, तब हम उसको एरर कहते हैं। जो होना था, जो था लेकिन आपने उसको रिकॉर्ड नहीं किया, उसको ना एरर कहूँगा। अरे यहाँ पे हमें तो एग्जैक्टली जहाँ पे एस्टिमेट है लाइफ वो कितने साल होगा एग्जैक्ट हमें कैसे पता चलेगा। आज समय गुजरा, हमें लगा कि यार लाइफ बढ़ गया है, ये तो Estimates है, यानी कि ये चेंज लिख लो। आपको सर हम कैसे लिखे, आपने तो हमें मौका ही नहीं दिया था लिखने का। तो एक काम करोगे क्या, मैं एक सेकेंड के लिए इधर हो जाता हूं और इस एक सेकेंड में आप क्या करो कि वीडियो को पॉज कर लो एंड पॉज करके एटलीस्ट ये तीन की तो कॉपी कर लीजिए आप। और यहाँ पे नीचे में जैसे मैंने छोड़ा ना, यहाँ पे मुझे एक एक लाइन लिखाना है, तो आप इस तरीके से बना लो ताकि आगे की बातें ना आप मेरे साथ करो, आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं, नहीं मैं तो इसको लिखूँगा ही नहीं, आपके बुक में सब कुछ है, या फिर मैं इसको लिखूँगा नहीं, मैं तो समझ गया, आप बहुत बड़ा पाप कर रहे हो, आप पापी हो जाओगे बच्चे, और उस केस में ये पाप जो है ना आपको भुगतना पड़ेगा एग्जाम में। इस तरीके से कहीं मेरी बुक में या कहीं पे भी नहीं है, जो सिंपल शब्दों में आपको बता रहा हूं, आप लिखो, मैं किनारे हो जाता हूं, आपका सर हूं, मेरी बात मानो, लिख लो आप यहाँ पे, ये लो आपने लिख लिया होगा, है ना बच्चे। अब मैं नहीं रुकने वाला और मैं अब आगे इधर आता हूं, ठीक है ना। अगर आपको लगता है कि नहीं जी सर पांच दस मिनट का मैं समय देंगे किनारे खड़ा होके, आपकी गलतफहमी है, आपके हाथ में हूं, उससे रोक लो। नाउ कम टू, आओ सोचते हैं, ये चेंज इन आपका एस्टिमेटेड लाइफ जो मशीन का है, ये क्या है जी, ये चेंज इन एस्टिमेट बोलेंगे इसको, चेंज इन एस्टिमेट। और चेंज इन एस्टिमेट पे जो हमारा Ind AS 8 बोलता है, हम उसके हिसाब से इसको देखेंगे। Change in method of depreciation from SLM to WDV, मैंने कहा था मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन चेंज करना मत बोलना कि ये चॉइस है, मैंने यहाँ पे चॉइस नाम दिया था, याद है आपको ना। ये Ind AS 8 क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे चॉइसेज होते हैं और चॉइसेज के चलते हम कौन सा कर रहे हैं, फिर चेंज किया तो क्या होगा, वो Ind AS 8 बात करता है, ठीक है ना। तो आप इसको चॉइस नहीं कहना, कहना कि आप बोला कि देखो जी मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन जो चेंज होता है ना, ये बिकॉज ऑफ आपका एस्टिमेट लाइफ बढ़ गया, चाहे कुछ आपका ये तो होता है, तो मैं इसको भी क्या बोलूंगा, change in estimate, change in estimate, ठीक है ना। उसके बाद आइए जरा थर्ड छोड़ दो, फोर्थ पे आओ। Investment property treated as PP, ये तो, ये तो एरर है, मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ फैक्ट बोला था ना बच्चे। अरे जो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी था उसको आपने पीपीई मान लिया, या जो पीपीई का पार्ट था उसको इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी मान लिया, ये गलत है। ये हम क्या बोलेंगे आपका, ये तो एरर है, इसका नाम दीजिए आप एरर। यानी कि इस एरर को कैसे रेक्टिफाई किया जाएगा, हमें Ind AS 8 इसके अंदर बताएगा, ठीक है ना।
सर चेंजिंग फंक्शन कर दो बार लिख दिया था, हटा दो एक बार यहाँ पे, इस पे क्या झगड़ा करना। चार था ही, पांचवा ये, छठा ये, सातवां ये, अभी और भी कई सारे क्वेश्चन के साथ देखेंगे। कहता है कि डेप्रिसिएशन अंडरस्टेटेड या फिर ओवर स्टेटेड बाई 5%, 10%, कुछ भी, बहुत ध्यान से लैंग्वेज पाना। डेप्रिसिएशन अंडरस्टेटेड का मतलब होता है कि जितना डेप्रिसिएशन आपको चार्ज करना था आपने 5% कम चार्ज किया। लैंग्वेज पे जाना, इसका मतलब कि कंपनी ने, एंटिटी ने रेट ऑफ डेप्रिसिएशन फिक्स किया था 10%, बट आपके अकाउंटेंट ने क्या किया, वो 10 बोला कि तो अशुभ लग रहा है, मुझे ठीक नहीं लग रहा है, चलो मैं 5% से कर लेता हूं। ये बदमाश था, वो अंडरस्टेट करना हो गया। यार डेप्रिसिएशन का रेट था 20%, आपने कहा कि यार खर्चे ज्यादा दिखाने, ये तो मतलब, गलत हो जाएगा, अगर इस पे किया तो चलो 25% डेप्रिसिएशन दिखा देते हैं। ये errors है, ये, ये एक्सपेक्टेशन नहीं है मेरे बच्चे। अगर डेप्रिसिएशन अंडरस्टेटेड हो गया, ओवरस्टेटेड हो गया, यानी कि अकाउंटेंट ने बदमाशी की है और ये आपका एरर के रूप में रिकॉर्ड किया जाएगा। एस्टिमेट मत कह देना, एस्टिमेट इनको कहते हैं। ये एस्टिमेट समझ में आ रहा है, this is not estimate. Allowances for bad debts कहता है अंडरस्टेटेड बाय इतना, अंडरस्टेट का मतलब होता है ओवरस्टेट का जितना होना, टोटलिंग आपने किया उसका, और टोटलिंग जितना होना था उसमें आपका 1000 कम हो गया। एरर है, मैथमेटिकल एरर अगर देखा जाए तो, समझ मेरी बात ना। तो ये जो चीज है आपका, ये क्या होगा जी, ये भी एरर के अंदर कवर होगा, ठीक है ना। अंडर स्टेटेड हो गया, ओवर स्टेटेड हो गया, ओवर कास्ट कर दिया, अंडर कास्ट कर दिया, this all are errors. कहता है कि wrong classification of assets liability, मतलब मान लो कोई आपका एसेट्स था जो कि आपका नॉन करंट एसेट्स के अंदर का डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा था, लेकिन आपने क्या किया, आपके अकाउंटेंट ने क्या किया, उसको करंट एसेट्स के अंदर दिखा दिया। या कोई लायबिलिटी जो कि करंट लायबिलिटी के डेफिनेशन में आ रही थी, लेकिन उसने क्या किया, बदमाशी करके नॉन करंट लायबिलिटी के अंदर दिखा दिया। मेरे बच्चे दिस इज एरर, ये एरर है, ये गलती है, समझ मेरी बात। तो ये सारे आपके क्या होंगे, errors में कवर होंगे, ये errors आपके हैं, है ना, ये गलतियां हैं। और अगर मैं बात करूं चेंज इन फंक्शनल करेंसी, थोड़ा सा ठहर जाओ 2 सेकंड के लिए, पहले मैं बता दूं कि हमारा Ind AS 8 इन तीनों सिचुएशन में क्या बोलता है। कहता है कि देखो जी, अगर ये Accounting policy का चेंज है, अगर ये आपका Accounting policy का चेंज होता है तो it will be applied, it will be, मैं लिखता हूं यहां पे, it will be applied, applied as per respective, as per instruction, instruction given, given in Respective, respective Ind AS, Ind AS मतलब वो कहते हैं कि देखो जी, अगर मान लो Accounting policies आप चेंज कर रहे हो तो Accounting policies को चेंज करते समय चेंज कैसे करना है इस बात की जानकारी आप उसी Ind AS से जाके पूछो, वो Ind AS क्या बोलता है। सर अगर वो Ind AS ने हमें नहीं बताया, अगर उस Ind AS ने हमें नहीं बताया, यानी कि उस Ind AS के अंदर में ये मेंशन नहीं है कि आपको चेंज इन Accounting policies कब से अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, फिर हम क्या करेंगे? कहते हैं if not mention, कहते हैं if not mention, अगर मेंशन वहां पे नहीं है तो फिर क्या करेंगे, डैश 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 छोड़ दो, इसको हम बाद में देखेंगे, है ना। फिलहाल तो हमने बोला कि Accounting policies पे नो डाउट कि उसमें आपका रिस्पेक्टिव उसका Ind AS होगा, उस Ind AS में क्या लिखा हुआ है, चेंज कैसे अप्लाई करना है, उसी तरीके से आप-, आपको अप्लाई करना पड़ेगा। और अगर मेंशन नहीं है, जैसे कि हमें, अ, अम, कैश फ्लो मेथड दो था जी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, लेकिन जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपका है वो चेंज जो अप्लाई होगा, अगर मान लो हमने डायरेक्ट था जी आप इनडायरेक्ट करना चाहते हैं, तो ये चेंज जो होगा अगर वो Ind AS में नहीं मेंशन कि कैसे अप्लाई करना, तो फिर क्या करेंगे, थोड़ा सा ठहर जाओ। अगर मान लो जैसे कि फीफो से आपका हमने वेटेड को आपका ऑप्ट करना है, अब हमें नहीं Ind AS 2 में मेंशन नहीं है कि हमें ये कैसे चेंज अप्लाई करना, तो फिर क्या करेंगे, हम Ind AS 8 को देखेंगे, वो हमने लिखा है कि अगर नहीं मेंशन तो क्या करेंगे, थोड़ा सा ठहर के। फिलहाल हमने ये देखा कि भैया Ind AS 8 में जो मेंशन होगा, यानी कि माफ कीजिए उस रिस्पेक्टिव Accounting policies में जो भी मेंशन होगा हम उसके हिसाब से चेंज को अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। अगर नहीं तो बाद में। पहले आइए यहाँ पे accounting estimates, अगर ये accounting estimates का चेंज होता है, Estimates, तो चेंज जो होगा ना, लिखेंगे आप changes, changes will be, will be applied, applied prospectively, prospectively, prospectively का मतलब कि आप आगे आने वाले समय में आप उस चेंज को अप्लाई करेंगे। ऑब्वियस बात है, जो पीछे गुजर गया गुजर गया, आपकी गलती नहीं था, आपने कोई पाप नहीं किया था, सर्कमस्टांसेस जब ऐसे आ गए कि Estimates को चेंज करना पड़ रहा है। पहले हमारे डेटर्स डूबते थे 5% 4%, कोरोना के बाद 10% डूबना लग, लग रहा है कि डूबेगा जी, एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो ये फिर क्या हुआ, आपका Estimates चेंज हुआ। हमने प्रोविजन फॉर वारंटी, ध्यान सुनेंगे, अब हमेशा क्या होता था, जितने का सामान हम बेचते थे हम उसका 10% लगता था कि यार हमें वारंटी पे खर्च करना पड़ सकता और भी, तो कंपनी 10% का प्रोविजन फॉर वारंटी बनाती थी। एक साल क्या हुआ कि कंपनी ने जो प्रोडक्ट बनाया और बना के मार्केट में लॉन्च किया, उसका एक पार्ट सब में डिफेक्टिव हो गया।
डिफेक्टिव हो गया किसी रीजन से, मशीन का कोई पार्ट खराब था उसके चलते वो खराबी चल गई उस प्रोडक्ट के अंदर में। तो मेरे बच्चे नो डाउट कि अब जो एक्सपेक्टेशन आपका होगा फ्यूचर में फॉर that warranty वो आपका नो डाउट कि बढ़ेगा, क्योंकि वो तो पक्का कि वो खर्च तो होना ही होना है जी, और आपका जितना पहले सुना था उसके साथ साथ आपको, तो इसका मतलब कि हमें प्रोविजन को चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे आपकी गलती नहीं, आपने कोई पाप नहीं किया, आप इसको क्या करें, प्रोस्पेक्टिवली चेंज अप्लाई कीजिए। लेकिन एरर करना मेरे बच्चे पाप है। पाप इस दुनिया में ही नहीं, इंड एज के जमाने में, इंड एज के संसार में भी ये महापाप के रूप में माना जाता है। वो नहीं चाहते कि आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किसी तरीके का एरर हो, किसी तरह की गलती हो। अगर आपने एरर किया है तो कहते हैं कि आपका एरर, लिखेंगे यहाँ पे, error will be, will be rectified, rectified आपका रिट्रोस्पेक्टिवली, रिट्रोस्पेक्टिवली, रिट्रोस्पेक्टिवली का मतलब कि जब से आपने वो एरर किया था, जब से वो गलती हुई होगी, जब से, तब से आपको इस चेंज को अप्लाई करना पड़ेगा, तब से। यहाँ पे नो डाउट कि इन सब में कुछ एक्सेप्शंस हैं, अभी हम डिस्कस करेंगे उसके बारे में, लेकिन पहले आप इंडेक्स को जो मोटे-मोटे तौर पे जो आपको रियली में काम करना पड़ेगा उसको आप समझ लीजिए कि भैया अगर हमारा अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज होता है, रिस्पेक्टिव इंडेक्स में जो भी कहा जाएगा, जो इंस्ट्रक्शन होगा, हम उसके हिसाब से काम करेंगे। If not mention देखेंगे बाद में। कहते हैं कि चेंज जो ये जो आपका होगा जी, Estimates का चेंज हमेशा प्रोस्पेक्टिवली होगा, यहाँ कोई ई फोर का मतलब ही नहीं बनता। एरर will be rectified आपका retrospectively, subject to, subject to, subject to certain exceptions, certain exceptions. अब वो एक्सेप्शंस क्या है, हम इसके एक्सेप्शंस, एक्सेप्शंस अब वो क्या है हम आगे भी उसका डिस्कशन करेंगे आपका, ठीक है ना। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि क्यों हम लोग इसका क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, वो किसके अंदर में कवर्ड होगा उसके बेसिस पे हम डिसाइड करेंगे। नाउ एक पॉइंट होता है आपका चेंज इन फंक्शनल करेंसी। जरा समझना, फंक्शनल करेंसी का मतलब होता है जिस करेंसी में आप काम कर रहे हो। अभी मैं इंडिया में मेरा बिजनेस चल रहा था, मैं इंडिया में अपने काम कर रहा था जी, हमारा इंडियन रुपी जो उसके अंदर में रिकॉर्डिंग कर रहा था। मैंने अपने बिजनेस को क्या किया, अब यहां से शिफ्ट करके लेके चला गया अमेरिका के अंदर। मैंने बोला कि यार यहाँ के बच्चों को पढ़ाने में मजा नहीं आता, ये बदमाश बच्चे हैं, ये कुछ भी कितना भी चिल्ला लो कभी नहीं बोलते हैं कि सर आप, अ, थोड़ा सा आराम कर लो, कुछ नहीं। अमेरिका के बच्चे मुझे बोलते रहते हैं तो मैं वहीं पे जाके पढ़ाऊंगा। मैं चला गया, बिजनेस को शिफ्ट कर लिया वहीं पे, सेम काम, सेम काम कंप-, जो मेरा कंपनी था उसी नाम को लेके मैं वहां चला गया। तो वहां पे जो फंक्शनल करेंसी मेरी वो चेंज हो गई, पहले इंडियन रुपीज थी, अब आपका यूएसए डॉलर आपका हो गया, हुआ ना बच्चे। तो ये जो चेंज हुआ, इस चेंज को हम क्या माने? क्या ये कोई पॉलिसी का चेंज हुआ? अरे ये कोई क्या करेंसी का चेंज होना due to shift in business, shift in currency आपका कुछ भी हो सकता है। क्या कोई प्रिंसिपल, कोई बेस, कोई कन्वेंशन कुछ आपका है क्या? नहीं सर।
ये तो आपका कुछ है ही नहीं। क्या कोई एस्टिमेट का चेंज हुआ? एस्टिमेट में नहीं है। अरे करेंसी चेंज होना, करेंसी का डिनोमिनेशन हुआ, आपका Estimates कहाँ से हुआ? क्या ये कोई आपका गलती किया, कोई हमने पाप किया? सर आपने कहाँ पाप किया, वो तो आपका बिजनेस शिफ्ट हुआ तो फिर उस तरीके से करना पड़ा। इसका मतलब कि चेंज इन फंक्शनल करेंसी जो है ना बच्चे, इस तीनों में से कहीं भी काउंट नहीं किया जाएगा, कहीं भी काउंट नहीं किया जाएगा। आ, मैंने इसके बारे में शायद कहीं कुछ लिखा था, एक बार देख लूँ। आ, ये अभी बताना है मुझे क्योंकि मैंने सब कुछ लिखा हुआ है, मुझे कब कहाँ पे क्या आपको बताना है। तो ये जो आप <coughs> सॉरी, ये जो आपका है, ये आप इसको कहीं पर भी इसको अप्लाई नहीं करेंगे, मतलब ये तीनों में से कुछ भी नहीं है। एक क्वेश्चन ढूंढ रहा हूँ एक्चुअली मैंने बुक में कि वो क्वेश्चन कहाँ है। आप थोड़ा सा एक सेकंड का समय दे दें तो मैं नंबर बोल के आपको बताना शुरू कर दूं। ओह, कहाँ चला गया वो, अभी दिख नहीं रहा मुझे। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, देख लेंगे उसको बाद में। मेरा सिर्फ कहने का मतलब है कि भैया चेंज इन फंक्शनल करेंसी जो है ना, ये ना तो कोई पॉलिसी का चेंज है, ना कोई आपका एस्टिमेट है, ना कहीं कहीं आपका errors है। तो सर फिर इसका क्या करेंगे? कुछ भी नहीं। आप देख लेना जब हम पढ़ेंगे आपका रेफर Ind AS 21 जो फॉरेन करेंसी के बारे में आपको डिस्कस करता है, हम वहां पर उसके बारे में समझ लेंगे, बट वो Ind AS 8 में कवर कहीं नहीं हो रहा है, उसका कोई चेंज का मतलब ही नहीं है, ठीक है ना। आप इसको जल्दी से कॉपी कर लो, मुझे लगता है कि इसको मिटा कर अब मुझे एक एक पार्ट आपको अब लेके चलना पड़ेगा इनको और इनको फील करने के लिए, तब ज्यादा बातें समझ में आएंगी। तो आप इसको कॉपी कर लो, मुझे फिर से बोर्ड को क्लीन करके आना पड़ेगा और अब मैं यहां से शुरुआत करूंगा, इनको अब लेकर मैं आगे बढ़ना शुरू करूंगा। कॉपी कर लो, फिर मैं अभी गया और अभी आया। हाँ जी बच्चों, आ गया मैं। अब मैंने इस बोर्ड पे आप चेक करेंगे, मैंने आपका एस्टिमेट, errors और सोचते को हटा के मैंने कुछ लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है हम इसको बाद में समझ लेंगे, हम इसको बाद में समझ लेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि इन चीजों को आपको लिखना मेरे समझाने के बाद। अब आप लिखोगे कैसे, क्योंकि आपने तो इसके बाद एस्टिमेट लिखा बट मैंने तो मिटा के लिख दिया, तो आपको गुस्सा नहीं होना, झगड़ा नहीं करना। मैं आपको बता दूं आपने क्या करना है कि जहां पे अब सोचते हैं कि बारी खत्म हुई थी, उसके बाद लिखेंगे आप in continuation with accounting policies और फिर उसको कंटिन्यू कर लेंगे, है ना। समझना मेन मोटिव हमारा है, है ना, आपको गुस्सा नहीं करना। सुनिए मेरी बात, देखो Accounting policies में मैंने आपको इसका मीनिंग बताया, फिर बताया कि एग्जाम्पल्स कुछ दिए, और हमने अब इसके अंदर में दो बातें डिस्कस करनी है हमारे Ind AS 8 के मुताबिक। ये Ind AS दो चीज पर डील करता है जी, selection and application of accounting policy. शायद आपको नहीं दिख रहा होगा अगर ये कट गया होगा तो, बट एनीवे मैं बता दूं, एक तो Accounting policies के बारे में दो चीजें डिस्कस करता है हमारा Ind AS 8। क्या? पहला selection and application of accounting policies, selection and application of accounting policy, जिसमें कुछ लिखा आपको नहीं लिखना, और दूसरा how to apply changes in accounting policy. दो बातें यहां पे है। अगर आप अपने आ, आ, क्या बोलते हैं एस फाइव के अंदर जाओगे बच्चे आपका एस फाइव के अंदर में, तो वह, वहां पे इतना डिटेल डिस्कशन नहीं है कि आपको अगर Accounting policies अप्लाई करना है तो आप कैसे अप्लाई करेंगे, क्या क्या तरीका होगा, जहां जो हम यहाँ पे जिक्र करेंगे। सुनिए मेरी बात ध्यान से। हमने यहाँ पर लिखा था it will be applied as per instruction given in question, but applied किस चीज में? कहते दो बातें, पॉलिसी को कैसे सिलेक्ट करना है इस पे भी Ind AS के बारे में मेंशन है जी। हमें इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी दिखाना है, कितने पे दिखाना है हमें बताया है आपका Ind AS ने। हमें आपका पीपीई को दिखाना है, कितने पे दिखाना है हमें Ind AS ने बताया हुआ है। हमें इन्वेंट्री को वैल्यू करना है, Ind AS 2 हमें बताता है कि हम किस तरीके से वैल्यू करेंगे। हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रेजेंटेशन कैसे होगा, हमारा एसपीएल का, अ, कैसे बनेगा, हमारा स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो कैसे बनेगा, इन सब पे प्रॉपर आपके पास Ind AS है, हम उसी तरीके से काम करते हैं। हमें इनको मतलब कि हर एक चीज को वैसे ही अप्लाई करना है जैसे Ind AS में मेंशन आपका है। अगर किसी आइटम्स के ऊपर में कोई ऐसा ट्रांजैक्शन इवेंट या कोई ऐसा बिजनेस रिकॉर्ड है जिसपे रिस्पेक्टिव यानी कि उससे जुड़ा हुआ Ind AS नहीं है, तो कहते हैं कि उस सिचुएशन में आप क्या करना, जितने भी Ind AS अभी आपके देश के अंदर हैं, आप देखना कहीं कोई ऐसा तो आइटम नहीं है, कोई ऐसा तो मतलब, अ, Ind AS नहीं है जो उससे जुड़े हुए आइटम्स को डील करता है। बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, डिस्प्यूट्स दिमाग में बिल्कुल ना हो। हमने कहा कि भैया selection and application of accounting policy कैसे हो। पहली बात कि आप Ind AS देखो, अगर आप जैसे मान लो कि मैं आपके कॉन्ट्रैक्टर हूं तो मेरे कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर जो Ind AS है उसको चेक कीजिए जी। अगर मान लो कि मैं सपोज कि आपका इन्वेंट्री को वैल्यू करने के बारे में सोच रहा हूं तो मैं अपना Ind AS देखूंगा, Ind AS 2 के मुताबिक कैसे बोला गया, मतलब रिस्पेक्टिव Ind AS को आपको रेफर करना है। कहते हैं कि अगर मान लो कि आप कोई एक ऐसे बिजनेस में एंट्री कर रहे हो जिसके ऊपर में आपका एग्जैक्ट Ind AS नहीं है, तो फिर हमारा Ind AS 8 कहता है कोई बात नहीं, आप एक काम करना, आप सारे Ind AS को देखो, क्या कोई ऐसा Ind AS है जो उससे मिलता जुलता है, मिलता जुलता सिमिलर उसके जैसा, अगर सिमिलर है तो आप उसको अप्लाई कर लो। अब मैं आपको एक केस इस पे बताना चाहता हूं, ध्यान सुनना। जैसे कि पीपीई, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, मेरे बच्चे प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट पे आपका Ind AS 16 काम करता है। मान लो एक ऐसा सिचुएशन जब हमारे पास Ind AS 40 नहीं था, Ind AS 40 यानी कि इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी नहीं था, हम इसके बारे में आगे जिक्र करेंगे, जो कहता है कि भैया अगर कोई प्रॉपर्टी आपने एक्वायर किया जी, सरप्लस पैसा था कहीं आपने इन्वेस्ट कर दिया लैंड बिल्डिंग में, अगर इस पे Ind AS नहीं था, जब नहीं था तब की बात कर रहा हूं, तो कहते हैं कि कोई बात नहीं, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी से मिलता जुलता क्या था पीपीई आपका, यहां भी आप लैंड बिल्डिंग को दिखाते हैं, यहां भी लैंड बिल्डिंग को दिखाते हैं, तो कोई बात नहीं, अगर आपके पास Ind AS 40 जब तक नहीं था तब तक आप चाहो तो ऐसी प्रॉपर्टी के लिए Ind AS 16 को भी फॉलो कर सकते हो।
समझ में आ रही बात? मेरी बात मैं क्या बोलना चाहता हूँ, दोबारा आइए। हम लोग क्या करेंगे, पहले अगर कोई भी आपका किसी चीज का ट्रीटमेंट के बारे में, एप्लीकेशन के बारे में हम Accounting policy सेलेक्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो रिस्पेक्टिव उस आइटम पे जो इंडेक्स होगा हम उसको फॉलो करेंगे। अगर वो नहीं है तो कहते हैं कि जब तक वो नहीं है तब तक हम सिमिलर देखेंगे कि कोई ऐसा इंडेक्स है जो उससे मिलता जुलता है, अगर हाँ तो हम उसको फॉलो करेंगे। अगर वो भी नहीं है तो फिर हम क्या करेंगे जी, गाइडेंस नोट्स, मतलब जो आपका फ्रेमवर्क है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का, हम उसको चेक करेंगे, शायद वहां हमें कुछ मिल जाए उसके बारे में कि ऐसे ट्रीटमेंट करना है, तो हम उसको फॉलो करेंगे। अगर वो भी हमारे पास नहीं है तो कहते हैं भैया उस केस में हम क्या करेंगे, आपका IASB International Accounting Standard Board, मैंने लिखा है, ध्यान देंगे आप यहाँ पे, मैंने कहा है कि in the absence of an Ind AS that specifically applies to a transaction or event or condition, management shall use its judgment in developing and applying an accounting policy. अगर हमारे पास स्पेसिफिक अकाउंटिंग, uh, इंडियन एस नहीं है तो मैनेजमेंट क्या करेगी जी, अप्लाई करेगी अपना judgment in developing and applying an accounting policy. अब वो कैसे, कैसे अप्लाई करेगी, क्या वो जजमेंट होगा? इन मेकिंग द जजमेंट, इस जजमेंट को करते समय management shall refer the following sources in descending order. कहता है कि भैया इनको आप रेफर करोगे इसी ऑर्डर में, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए कि write a short notes on selection and application of accounting policy. तो मेरे बच्चे पहले हमको लिखना होगा कि पहले तो हमारा इंडेक्स जो उसी पे देखेंगे, नहीं तो फिर क्या करेंगे जी, मैनेजमेंट जो होगा वो अपने जजमेंट को डेवलप, अ, आपका जजमेंट को डेवलप करने में इन सीक्वेंस को लेकर चलेगा। क्या सीक्वेंस जरा सुनना, check if there are any other Ind AS available which are dealing with similar and related issues. एक बार दोबारा पहुंच देता हूं, ये सिचुएशन कब आ सकता है, जब उस आइटम को डील करने के लिए, उस ट्रांजेक्शन को डील करने के लिए, उस बिजनेस को डील करने के लिए हमारे पास रिस्पेक्टिव इंडेक्स नहीं है। तो फिर क्या करें, कोई बात नहीं जी, अगर नहीं तो फिर हम क्या करेंगे, सिमिलर जो रिलेटेड इशू को डील करने वाला इंडेक्स होगा हम उसको चेक करेंगे। अगर ये भी मान लो नहीं है, अगर इसमें भी हमें कुछ नहीं मिला, तो check the basic framework of Ind AS which provides the general principles. जो आपके जनरल प्रिंसिपल्स को प्रोवाइड करने वाले बेसिक फ्रेमवर्क होंगे हम उसको देखेंगे। अगर यहां भी हमें कुछ नहीं मिलता तो check the pronouncement of IASB, यानी कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड का जो प्रोनाउंसमेंट है उसमें चेक करेंगे, शायद इसके बारे में कुछ वहां पे मिल जाए। अगर यहां भी कुछ नहीं मिलता, अब इनका प्रोनाउंसमेंट क्या मतलब, चलो अभी आगे इसके बाद क्या जी, हम कहते हैं अगर यहां भी कुछ नहीं मिलता तो हमें क्या करना होगा, check the pronouncement of other standard setting bodies having a similar conceptual framework. ध्यान दीजिए, पहले हमने क्या किया, रिस्पेक्टिव इंडेक्स नहीं तो सिमिलर इंडेक्स नहीं तो फिर क्या इंडेक्स का जो बेसिक फ्रेमवर्क उसको चेक किया, वहां भी नहीं मिला तो हमने क्या किया जी कि जो आपका check the pronouncement of IASB। मेरे बच्चे आईएएसबी जो है आपको पता है कि हमारा जो इंड एस है वो आईएफआरएस को कंसीडर किया है।
आईएफआरएस जो था उसी को हमने दिमाग में रखते हुए हमने इंड एस को बनाया हुआ है। तो यहाँ पे आईएएस भी क्या करेगा कि अगर मान लो इंड एस में नहीं मिलता तो इनका जो प्रोनाउंसमेंट कहाँ था आईएफआरएस में, हम उसको चेक करेंगे जी। अगर वहां पे कुछ मिल गया तो ठीक है, वहां से हम उसका ट्रीटमेंट शुरू कर देंगे। अगर यहां पे कुछ नहीं मिलता तो check the pronouncement of other standard setting body, जैसे कि हमारा आईसीएआई हो गया है ना बच्चे। पहले प्रेफरेंस इनको दिया गया क्योंकि इंडेक्स यहां से निकल के आया है। अगर ये, अगर मान लो कि आपका इसमें नहीं मिलता उसका ट्रीटमेंट, उसका एप्लीकेशन, तो फिर क्या करेंगे हम, और भी सिमिलर जो बॉडीज है जैसे आईसीआई हो गया, किसी और देश का कोई हो गया, जैसे यूके का हो गया, कहीं का भी, हम उसको अप्लाई करेंगे। अगर यहां भी हमें कुछ नहीं मिलता, बिल्कुल नया है, यहां भी नहीं मिलता, तो कहते हैं check the accounting literature and accepted industry practices. Accounting literature मतलब आप, आपके दिमाग में अ-, जो इंडस्ट्री के अंदर में जो प्रैक्टिसेस चल रहा है, वैसे बिजनेस को लेकर वर्ल्ड में कहीं पर भी कुछ काम चल रहा होगा, कुछ सोच मोच कुछ भी हो रहा होगा, तो उसको फॉलो करते हुए आपको काम करना है। सर ये भी ना हो तो ऐसा हो नहीं सकता, अगर ना तो फिर बोला ही गया है बच्चे कि आपको क्या करना चाहिए, अपना जो, अ, अकाउंटिंग को डेवलप करने में अपने जजमेंट को यूज करना है। मतलब फिर आप अकाउ-, मैनेजमेंट क्या करेगा, अपने दिमाग से जो बेस्ट लगता है उसको काम कर देगा। बात समझ आ गई? दोबारा सुनिए कि पहले हमारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम इसलिए बाबा कर रहे हैं हम लोग। पहले हम क्या करेंगे कि आपका रिस्पेक्टिव इंडेक्स में देखेंगे, नहीं है तो हमने क्या बोला जी, सिमिलर इंडेक्स में देखो, नहीं है तो हमने कहा कि ठीक है आपका जो फ्रेमवर्क ऑफ आपका अकाउंटिंग, अ, इंडेक्स है, जो, जो जिसमें बेसिक प्रिंसिपल्स को डिफाइन किया गया है, यानी कि गाइडेंस जो उसका है उसको आप देखिए। वो भी नहीं है तो हम क्या करेंगे, प्रोनाउंसमेंट ऑफ आईएएसबी देखेंगे, वो भी नहीं है तो सिमिलर बॉडीज को देखेंगे, वो भी नहीं है तो हम कहते हैं कि इंडस्ट्री में क्या चल रहा है उसको देख लो। तो यहां तक, और नहीं तो फिर क्या आपका इसके बाद मैनेजमेंट जो सोचेगा फिर अपने हिसाब से कर सकता है। ये आपको यहां पे दिए गए, ये सीक्वेंस है मेरे बच्चे। ये कहता है कि इसको, इसके थ्रू जो भी Accounting policies आप सिलेक्ट कर रहे हैं उनको सिलेक्ट करते समय ध्यान में क्या रखना है, दो बातें आपको, क्या कि जो भी आप पॉलिसी यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं वो रेलिवेंट होना चाहिए to the economic decision making needs of the users. जो यूजर्स है आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, उनको जो डिसीजंस लेना है इकोनॉमिक डिसीजंस, उसके लिए यूजफुल होना चाहिए। मतलब ये नहीं कि कुछ भी कर दिया, ऐसा पॉलिसी को अप्लाई कीजिए जो कि आपका उनके लायक हो, मतलब उनको समझ में आए आपका। और दूसरा रिलायबल होना चाहिए, मतलब कोई भी Accounting policies जो आप सिलेक्ट करेंगे, मैनेजमेंट जो डिसाइड करेंगे वो रिलायबल हो। रिलायबल का मतलब होता है वो फेथफुल होना चाहिए, उसमें economic substance, reflect economic substance not merely legal form, हम इसका भी आगे डिस्कशन करेंगे। फ्री फ्रॉम बायस होना चाहिए, प्रूडेंट होना चाहिए और कंप्लीट होना चाहिए इन ऑल रिस्पेक्ट। मतलब आप अगर जो भी Accounting policies सिलेक्ट करते हैं, इंड एस अगर आपके पास उस पर नहीं है, आप कोई और सोर्स के थ्रू जाते हो, तो आपको दो बात तो इंश्योर करना ही पड़ेगा, रेलिवेंट हो और दूसरा रिलायबल हो। रिलायबल का मतलब क्या होता है जी, हम कहते हैं कि भैया कंप्लीट हो पूरा, प्रूडेंट होना चाहिए, फ्री फ्रॉम बायस होना चाहिए, फेथफुल होना चाहिए, reflect economic substance not merely legal form. इसके बारे में हम अभी आगे डिस्कशन करेंगे, आप पहले यहाँ पे कॉपी कर लीजिए। सर हो गया, आगे बताइए। आपने वीडियो को पॉज करके लिख लिया होगा, ऐसे मेरी बुक में सब कुछ है, बट लिखने का आपको फायदा क्या मिलेगा कि आपको चीजें समझ में आएंगी। जब कोई चीज हम स्टडी करते हैं उसके साथ साथ हाथ भी चलाते हैं मेरे बच्चे, वो चीजें बहुत समय तक आपके दिमाग में इंप्रेशन बना कर रखती है, इसलिए आपको काम करना ही करना है। और एक शॉर्ट नोट से एक्चुअली आपके एग्जाम के लिए। अब कहते हैं कि ठीक है जी, हमने सिलेक्शन और एप्लीकेशन ऑफ Accounting policy कर लिया जो आपने बताया उसके हिसाब से। मान लो कुछ समय गुजरने के बाद अब हम Accounting policy को चेंज करना चाहते हैं। Accounting policy क्यों चेंज करना चाहते हैं? देखो जी, Accounting policy चेंज करने का मेन दो रीजन होता है। या तो आप यहां पे जो रिस्पेक्टिव इंडेक्स है उसको फॉलो करना चाहते हो, मान लो इंडेक्स के अंदर ही कोई चेंज आ गया और आप कहते हो कि ठीक है जब चेंज आ गया तो हमें चेंज करना पड़ेगा, तो आपको करना ही पड़ेगा। या फिर आप बहुत ज्यादा और भी अच्छे तरीके से अकाउंटेंसी को प्रेजेंट करना चाहते हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रेजेंट करना चाहते हो, तो आप चेंज कर सकते हो। जब भी Accounting policies आप चेंज करेंगे तो चेंज करने पे हमारा रूल क्या है, तरीका क्या है, हम आगे आपका how to apply change in accounting policy. मेरे प्यारे बच्चों, Ind AS 8 कहता है कि अगर आप Accounting policies को चेंज कर रहे हैं तो आप रिस्पेक्टिव इंडेक्स के अंदर चेक करो कि उसके जिस Accounting policy पे जो इंडेक्स है वो चेंज करने का क्या तरीका बता रहा है। जो तरीका बताएगा वही काम, तरीका क्या बताएगा, या तो रिट्रोस्पेक्टिव होगा या प्रोस्पेक्टिवली होगा, यही तो होगा बच्चे, या कुछ जो भी वो कहेगा, तो उसी तरीके से आपको चेंज अप्लाई करना है। लेकिन अगर, अगर आपके किसी भी इंडेक्स के अंदर में आपको चेंज का मेथड आपको नहीं बताता, चेंज का प्रोसेस नहीं बताता, तो कहा गया है कि चेंज को रिट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करना पड़ेगा। दोबारा सुनिए, अगर Accounting policy को चेंज करना चाहते हैं तो हमने कहा कि एज पर इंडेक्स करेंगे, जो भी जिस पे, जिस जो इंडेक्स होगा हम उसके इंस्ट्रक्शन को फॉलो करेंगे। अगर किसी इंडेक्स के अंदर, जैसे फॉर एग्जांपल इंडेक्स 2, उसमें कहा गया कि भैया आपका कॉस्ट फॉर्मूला 3 है, फीफो, वेटेड और आपका स्पेसिफिक। लेकिन अगर मैं इसको चेंज करना चाहता हूं एक को दूसरे पे, तो ऐसा कहीं भी मेंशन नहीं है कि उसका तरीका क्या होगा। हमारे पास statement of cash flow Ind AS 7 के अंदर में कहा गया है कि आपका दो मेथड है जी आपका कैश फ्लो बनाने का, एक ऑपरेटिंग एक्टिविटी का डायरेक्ट और दूसरा इनडायरेक्ट। बट एक मान लो हमने डायरेक्ट को फॉलो किया, बाद में इनडायरेक्ट करना चाहते हैं, तो तरीका क्या है, कहीं कुछ नहीं मेंशन है। कहा गया है कि अगर कहीं पे इंडेक्स में आपको स्पेसिफिकली नहीं मेंशन है कि चेंज को कैसे अप्लाई करना है, तो चेंज हमेशा आपका रिट्रोस्पेक्टिवली होगा। रिट्रोस्पेक्टिवली मतलब जब से वो चीजें आपके पास आई होंगी तब से अप्लाई करना पड़ेगा, सब्जेक्ट टू सर्टेन एक्सेप्शंस, मैं भी आऊंगा उसके अंदर में।
पर बच्चे यही नहीं, इंडेक्स कहता है कि देखो जी अगर मान लो आपके पास यहाँ पे इंडेक्स के अंदर में जो आपका चीज था, अगर मान लो इंडेक्स नहीं था तो आपने क्या किया, इसके थ्रू, इसके थ्रू आपने इंडेक्स का सिलेक्शन किया, किया ना हमने, ये तरीका था ना हमारे डिसेंडिंग ऑर्डर में कि आप इसके हिसाब से क्या करो, इंडेक्स का सिलेक्शन कर लो। हमने मान लो सपोज that कि आईसीएआई का एएस को मानते हुए हमने क्या किया कि अपना अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो करना शुरू कर दिया। कल को इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में चेंज आ गया, इसमें जिस, जिसके, जिसको लेकर हमने अपने पॉलिसी बनाया था उसमें चेंज आ गया, तो फिर क्या करेंगे? कहते हैं कि अगर यहां चेंज आ गया तो आपको यहां भी चेंज करना पड़ेगा, अपने अकाउंटिंग में भी चेंज करना पड़ेगा। वो सारी कंपनी जो इंडेक्स को फॉलो करती है लेकिन उसके एक पर्टिकुलर आइटम से जुड़ा हुआ कोई इंडेक्स नहीं था, तो किसी और का हेल्प लेके उसने अकाउंटिंग पॉलिसी को फॉलो किया, अगर उसमें चेंज आएगा तो आपको भी चेंज करना पड़ेगा। और अगर इसके आने के चलते, ध्यान सुनेंगे, इसके चलते जो अकाउंटिंग पॉलिसी आपने बनाया था अगर उसमें चेंज आ गया तो मेरे बच्चे उस चेंज को हम कहते हैं कि आपका वॉलंटरली चेंज, वॉलंटरली चेंज आपको यहां पे अप्लाई करना पड़ेगा। वॉलंटरी चेंज का मतलब होता है, दोबारा सुनिए, जो इंडेक्स आपने, अ, सिलेक्ट किया था, माफ कीजिए, जो पॉलिसी आपने सिलेक्ट किया था बेस्ड ऑन आपका कोई दूसरे तरीके से, और उसमें चेंज आया तो आपको भी चेंज करना पड़ेगा। उस चेंज को हम इंडेक्स में क्या बोलते हैं, 8 के अंदर में voluntary change. And voluntary change जितने भी डेफिनेशन के अंदर आएंगे इनको भी रिट्रोस्पेक्टिवली ही अप्लाई किया जाएगा, रिट्रोस्पेक्टिवली। ये देखिए, as per specific transitional provision, transitional provision का मतलब चेंज होता है बच्चे, ट्रांजिशनल करना मतलब एक मेथड को दूसरे मेथड में चेंज करना। As per the specific transitional provision mention in respective Ind AS, कहता है कि आप कैसे चेंज अप्लाई करोगे जी, जिस तरीके से ट्रांजिशनल प्रोविजन मतलब चेंज करने का तरीका आपको मेंशन किया गया है रिस्पेक्टिव इंडेक्स में, उसके हिसाब से। If not mention, अगर मेंशन नहीं है इन रिस्पेक्टिव इंडेक्स, और changes accounting policies voluntarily, changes accounting policy voluntarily का मतलब क्या हुआ, इसके चलते आपने कुछ, आपने, आ, कोई पॉलिसी फॉलो कर रहे हो और उसके चेंज आने के चलते आपको भी चेंज करना पड़ गया, तो हम उसको वॉलंटरी चेंज के डेफिनेशन में डालेंगे। मैंने अभी बुक में दिया, मैं बताऊंगा इसके बारे में। और वॉलंटरी चेंज भी क्या होगा जी, रिट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करना पड़ेगा। रिट्रोस्पेक्टिवली का मतलब कि जब से आपने उस आइटम को, ट्रांजेक्शन को, आपने इवेंट को किया होगा, तब से वो चेंज अप्लाई करना पड़ेगा। सर ये तो बड़ा अजीब सा हो जाएगा। मान लो कुछ ट्रांजेक्शन आज से 20 साल पहले हुआ था, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं बात करता हूं इन्वेंट्री वैल्यूएशन का, हम क्योंकि उसको पढ़ चुके हैं इसलिए हम उसके बारे में बार बार करें ताकि आपको दिक्कत ना हो। ये देखिए आप, मान लो एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, लिखना बंद करेंगे मेरी बात सुनेंगे, लिखना बंद करेंगे मेरी बात सुनेंगे। एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, इसने क्या किया था कि आपका 1998 में, 1998 ऑनवर्ड आपके इन्वेंट्री पे फीफो मेथड को फॉलो करना शुरू किया। फीफो मेथड आपका इन्वेंट्री वैल्यूएशन का आपका। पर बच्चे 2021 के अंदर में वो कहते हैं कि नहीं जी मैं अब यहां पे वेटेड मेथड को फॉलो करूंगी। वेटेड मेथड, मुझे लगता है कि शायद फीफो जो आपका है वो ठीक नहीं दिख रहा तो मैं इससे दिखाना पसंद करूंगी, या इससे दिखा रहे थे अब इससे दिखा रहा, वाइस वर्सा कुछ भी हो सकता है। तो उस केस में कहते हैं कि यार ये चेंज फिर क्या हम 1998 से अभी तक करें, ये तो लगभग कितना पैंतीस छत्तीस साल, पता नहीं तैंतीस चौंतीस साल हो गया, ये तो बहुत लंबा पीरियड हो जाएगा और ये तो अकाउंटिंग करने में हालत खराब हो जाएगी, फिर हम क्या करें। पर बच्चे यहाँ पे हमारे पास कुछ एक्सेप्शन दिया गया है रिट्रोस्पेक्टिवली का। वो कहते हैं, ध्यान सुनना, कि कहते हैं देखो जी अगर मान लो आपके पास ये जो आपका रिट्रोस्पेक्टिव से करना है, ये आपको यहीं से करना पड़ेगा, यहीं से करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि इम्प्रैक्टिकेबल है, मतलब ये पॉसिबल नहीं है, अगर आप यहां से करने जाओगे तो जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स थे वो लॉस्ट हो चुके हैं, आपने कौन से स्टॉक कौन से प्राइस पे परचेज किया था आपको पता ही नहीं है, आपने जो स्टॉक परचेज किया था कब कौन से यूज कुछ पता ही नहीं है। इतना लंबा हो सकता है कि आपने आ, कुछ जो स्टॉक रजिस्टर मेंटेन किया था वो आपका लॉस्ट हो गया हो, आग लगा खत्म हो गया, वायरस आपके कंप्यूटर में आ गया था, आपने सारा रिकॉर्ड ऑनलाइन देखा था, वायरस आया था, सब डिस्ट्रॉय, कुछ भी रीजन हो सकता है। <coughs> अगर ये रिट्रोस्पेक्टिवली इस दिन से पॉसिबल नहीं है तो कहते हैं कि जिस दिन से पॉसिबल हो सकता है आप उस दिन से अप्लाई कीजिए। अब सुनो मेरी बात, मैं क्या बोलना चाहता हूं, एक बार शॉर्ट में बोल दो, मुझे मन कर रहा है। एक बार हमने अकाउंटिंग पॉलिसी सिलेक्ट कर लिया, इसके बाद हमने क्या किया जी, अब हम उसके बाद चेंज कभी करते हैं अकाउंटिंग पॉलिसी को, तो कहते हैं कि भैया जब चेंज करोगे अकाउंटिंग पॉलिसी को तो आपको क्या करना होगा, as per that respective index, उसमें जो मेंशन होगा उसी तरीके से चेंज, जो भी तरीका बताएगा, प्रोविजन बताएगा, जिसको बोलते हैं ट्रांजिशनल प्रोविजन, चेंज करने का तरीका। अगर ट्रांजिशनल प्रोविजन उस इंडेक्स में नहीं है तो फिर क्या करेंगे, हम रिट्रोस्पेक्टिव चेंज अप्लाई करेंगे। या फिर अगर आपने इसके बेसिस पे आपने कोई पॉलिसी बनाया था और यहां कोई चेंज आएगा तो आपको भी करना पड़ेगा, उसको हम कहते हैं वॉलंटरी आपका चेंज, वॉलंटरी ट्रांजिशन। तो वॉलंटरी भी करोगे तो भी वो रिट्रोस्पेक्टिव भी करना पड़ेगा एज पर Ind AS 8 आपका। अब जब हम रिट्रोस्पेक्टिव पे आए तो यहाँ पे तो बड़ी दिक्कतें आ गई कि यार कोई चीज मान लो इस समय से फॉलो कर रहे थे तो क्या हम यहां से फॉलो करें? यहां से फॉलो करने का मतलब ये नहीं कि सारे अकाउंट को रीस्टेट करोगे, ना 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 ना, अरे इसका मतलब है कि मान लो आप दो बैलेंस शीट यहाँ पे बना रहे हो, दो बैलेंस शीट बना रहे हो, एक आपका थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 का, एक थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 का। ध्यान सुनना मेरी बात आपका, अगर आप दो बना रहे हो तो उस केस में क्या होगा कि आपको ये जो चेंज हुआ ना उसका इंपैक्ट पिछले साल में दिखाना पड़ेगा, उसका इंपैक्ट पिछले साल में, और फिर उसको क्या करना होगा जी, करंट ईयर में भी इंकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। मतलब उस चेंज को लाते लाते पिछले साल में क्या इंपैक्ट हुआ और फिर आपका यहाँ पे, और क्योंकि ये बहुत पुराना है जी, है ना बच्चे, ये पिछले जो करंट ईयर है उसका पिछला, उसके पहले का चेंज है, हमने इंडेक्स 1 में पढ़ा था, अगर आपको याद होगा कि अगर उसके पहले का है तो हमें एक यहाँ पे ओपनिंग यानी कि थर्ड बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा फर्स्ट फोर 2019 का, और यहाँ से हमें उसको प्रोसीड करना पड़ेगा। मतलब अगर ऐसा होता है कि बहुत पहले का, तो पहले आप यहाँ पे उस चेंज को लेकर आइए, इसका अगर हम कन्वर्ट करते तो फिर क्या इंपैक्ट होगा, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे इस चीज को दिखाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लो आप इतने यहां से पॉसिबल नहीं है तो जहां से पॉसिबल वहां से कर लो आप। हम, मैंने कहा कि ठीक है जी, हम पॉसिबल, हमारे पास रिकॉर्ड जो है ना वो आपका 2018 से अवेलेबल है, तो कोई बात नहीं, 2018 ऑनवर्ड क्या इंपैक्ट आया होगा इन्वेंट्री पे, मतलब ओपनिंग स्टॉक पे, क्लोजिंग स्टॉक पे, या फिर आपका प्रॉफिट पे, उसको आप पहले यहां पे सही करो, फिर उससे आप यहां सही करो, फिर यहां सही करो, काम खत्म हो गया। समझ रहे हो? पता है यहाँ पे Ind AS 8 ने ऐसा क्यों प्रोविजन डाला? ताकि आप फ्रिक्वेंटली ना पॉलिसी को चेंज मत करो। अगर फ्रीक्वेंट पॉलिसी चेंज होता है तो पता है इससे दिक्कत क्या होती है, जो हमारे लोग हैं ना बच्चे, जो इसके ऊपर में डिपेंडेंट होते हैं, जिनका इकोनॉमिक डिसीजन इस पर डिपेंडेंट होता है, उनको रिलायबल इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाएगा, वो प्रॉपर तरीके से कंपेयर नहीं कर पाएंगे। इसी को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए ऐसी बातें की गई है। बट हाँ, क्योंकि कुछ जेन्युइन केसेज हो सकते हैं तो बोलते ठीक है उस केस में अगर आपको यहां से नहीं तो जहां से आपको मिला उस समय से पूरा कर लीजिए। मेरी बात समझ में आ गई? ये सर। अब एक केस दिमाग में बना कि सर मान लो कि 2021 ये जो करंट ईयर है 2021, इसी में पहले हमने कुछ मेथड फॉलो किया था और बाद में कुछ मेथड करना शुरू कर दिया, फिर क्या करेंगे? देखो अगर आप करंट ईयर में कुछ काम किया था उसी में पॉलिसी चेंज करते हो आप, तो यहां तो कोई इंपैक्ट नहीं, फिर तो कोई बात ही नहीं है, चेंज करके अपना काम कर लो, है ना। अगर कोई पॉलिसी यहां से अप्लाई किया गया था तो आप इसको भी चेंज कीजिए, इसको भी चेंज कीजिए। अगर पिछले साल कोई इंप्लाई हुआ था तो इसको भी चेंज कीजिए, इसको भी चेंज कीजिए। अगर इसके पहले कभी भी हुआ था, कभी भी हुआ था, तो एक आपको एडिशनल बैलेंस शीट बनाना पड़ता है इस साल को ओपनिंग का, वहां पे उसके इंपैक्ट को दिखाइए, फिर आगे को बढ़ाए। अभी क्वेश्चन देखेंगे और खासकर ये रियल लाइफ पे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। एक दो क्वेश्चन प्रैक्टिकल का प्रैक्टिस भी मैं कराऊंगा इसके अंदर में, जहां पे आपको बातें समझ में आएंगी, बट फिलहाल दिमाग में इस बात को बैठाना है, ठीक है यहाँ तक? यस सर। तो आप इसको कॉपी कर लो, यहाँ पे पूरा आपका जो मैंने बताया, फिर इसके आगे हम आगे प्रोसीड करते हैं। आप प्लीज कॉपी कीजिए इसको, कॉपी करेंगे आप। ये सब बातें मैं अभी आपको यहाँ नहीं लिखवा रहा क्योंकि मैं जब अभी पूरा पढ़ाऊंगा आपको बुक से तो उस चीज़ वहां पे नजर आ जाएंगी, लेकिन फिलहाल आपको समझना इंपॉर्टेंट है। आप प्लीज कॉपी करेंगे जल्दी से आप इसको।